Rajasthan में जैसे जैसे चुनाव की तारीखें धीरे धीरे नज़दीक आ रही है, वैसे वैसे सर्वे भी लगातार जो है उतार चढ़ाव हो रहे हैं। लगातार अलग अलग सर्वे स्रोत से हम आपके लिए सर्वे लेकर आते हैं और आज एक बार फिर से हम आपके लिए एक सर्वे लेकर आए हैं। इस सर्वे को अलग अलग स्रोतों से लिया गया है और अलग अलग चीज़ों में बताया गया भी आखिर जिस तरीके से समय के साथ पार्टियां बदल रही है, समय के साथ टिकटें वितरण हो रही है और उसके उसके साथ ही दूसरी पार्टियों ने भी अपने उम्मीदवार घोषणा शुरू कर दी है। अब सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप जिस भी विधानसभा क्षेत्र से अपने विधानसभा का नाम लिखकर ये ज़रूर बताएं भी आपके हिसाब से जिस प्रकार से ये सर्वे सामने आया है अलग अलग स्रोतों से, आपके हिसाब से आपके क्षेत्र में कौन जीत रहा है, कौन सी पार्टी हावी रह सकती है। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ सवाई माधोपुर में, सवाई माधोपुर की चार सीटों का सर्वे सामने आया। उस चार सीटों में जो है BJP दो और दो ही कांग्रेस के खाते में जाती हुई नजर आ रही है। वहाँ पे अन्य या किसी भी पार्टी का दबदबा नहीं नजर आया। यानी सवाई माधोपुर में दो दो सीटें, यानी BJP और कांग्रेस कहीं ना कहीं एकदम जो है आसपास रहने वाली है। और वहीं अगले राजसमंद ज़िले की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ के राजसमंद की चार सीटों का सर्वे सामने आया। उस चार सीटों में भी BJP और कांग्रेस के खाते में दो दो सीट जाती हुई नजर आ रही है। यानी राजसमंद और सवाई माधोपुर में दोनों जगह पर जो है BJP टक्कर में रहने वाली है। दोनों ही जगह से दो दो सीटें जो है वो दोनों पार्टियों को मिलने वाली है। यहाँ पे अन्य या फिर निर्दलीय कोई भी बाजी नहीं मारता हुआ नजर आ रहा है। वहीं कोटा की छः सीटों का ओपिनियन सर्वे सामने आया। इस सर्वे में पाँच BJP, वहीं एक इंडियन नेशनल कांग्रेस, यानी इसमें कहीं ना कहीं कोटा में, कोटा ज़िले की जो छः विधानसभा सीटों का जो सर्वे सामने आया, उस सर्वे में जो कहीं ना कहीं जो है BJP जो है बड़ी स्तर पर जीत करती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि कांग्रेस के मुकाबले चार सीटें जो है वो ज़्यादा ले जा सकती है। वहीं अगले ज़िले अगर मैं करौली की बात करूँ तो करौली में चार विधानसभा सीटों का सर्वे सामने आया। उस चार विधानसभा सीटों में तीन BJP और एक कांग्रेस, यानी यहाँ पर भी BJP जो है दो सीटों की लीड के साथ आगे बढ़ सकती है। तो वहीं अगले ज़िले की बात करूँ झुंझुनू की, तो झुंझुनू में सात विधानसभा सीटों का ओपिनियन सर्वे सामने आया था अलग अलग स्रोतों से। उसमें BJP जो है वो चार सीटें ले जाती हुई नजर आ रही है और तीन सीटें जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में जाती हुई दिखाई गई है। यानी सात की अगर मैं बात करूँ तो सात में एक सीट का लीड जो है यहाँ पर BJP ले रही है और कांग्रेस के खाते में तीन सीट जाती हुई नजर आ रही है। वहीं अगले ज़िले बारह की अगर मैं बात करूँ तो बारह में चार विधानसभा सीटों का ओपिनियन सर्वे अलग अलग स्रोत से सामने आया है। और अगर इस ओपिनियन सर्वे की बात करूँ तो तीन BJP के खाते में और एक कांग्रेस के खाते में। यहाँ पर अन्य या किसी और पार्टी का निर्दलीय नहीं इन चार विधानसभा में जीतता हुआ दिखाई दिया है। यहाँ पर भी दो सीट का लीड जो है वो BJP लेती हुई नजर आ रही है। वहीं अगले ज़िले बूंदी की अगर बात करूँ तो बूंदी की तीन विधानसभा सीटों का ओपिनियन सर्वे सामने आया है। तीनों की अगर मैं बात करूं तो दो BJP के खाते में, एक इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में जाता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं धौलपुर की अगर मैं बात करूं तो धौलपुर की चार विधानसभा की सीटों का अलग अलग स्रोत से सर्वे सामने आया, जिसमें से दो BJP और दो कांग्रेस के खाते में नजर आ रही है। यहाँ पर कोई भी अन्य या कोई निर्दलीय यहाँ पर बाजी नहीं मारता हुआ नजर आ रहा है। वहीं जैसलमेर जिले की अगर मैं बात करूँ तो जैसलमेर की दो विधानसभा सीटों का ओपिनियन सर्वे सामने आया, उसमें से एक BJP के खाते में और एक कांग्रेस के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है, ऐसा ओपिनियन सर्वे में सामने आया है। वहीं अगर मैं पाली की बात करूँ तो पाली की छः विधानसभा सीटों का ओपिनियन सर्वे सामने आया है। उस छः विधानसभा सीटों में दो BJP के खाते में तो वही चार कांग्रेस के खाते में दिखाई गई है। यानी यहाँ पर जो है कांग्रेस जो है दो सीटों की लीड के साथ पाली में आगे बढ़ सकती है। यानी पाली में कहीं ना कहीं कांग्रेस का जो है अपना दबदबा कायम रहने वाला है। वहीं अगर मैं बात करूं हनुमानगढ़ की पांच विधानसभा सीटों की, हनुमानगढ़ की पांच विधानसभाओं की सीटों की बात करूं तो एक जो है BJP के खाते में और चार जो है कांग्रेस के खाते में जाती हुई इस ओपिनियन सर्वे के अनुसार से दिखाया गया है। और ये सर्वे अलग अलग स्रोतों से लिया गया है और इस सर्वे में आपके हिसाब से क्या हो रहा है वो भी आप ज़रूर बताएं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय देते रहें। वहीं चूरू जिले की बात करूँ तो चूरू जिलों की छः विधानसभा सीटों का ओपिनियन सर्वे सामने है, जिसमें से दो जो है BJP के खाते में, वहीं चार कांग्रेस के खाते में जाती हुई दिखाई गई है। तो वहीं प्रतापगढ़ की अगर मैं बात करूँ तो प्रतापगढ़ ज़िले में दो विधानसभा सीटें हैं, दोनों की दोनों जो है कांग्रेस के खाते में ओपिनियन सर्वे अलग अलग स्रोतों से बताई गई है। वहीं अगर झालावाड़ की अगर मैं बात करूँ तो झालावाड़ में चार जो सीट का सर्वे ओपिनियन सामने अलग अलग स्रोतों से, उसमें से दो BJP के खाते में जो तो वहीं दो कांग्रेस के खाते में जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो वहीं सीकर की बात करें तो सीकर की आठ विधानसभा सीटों का ओपिनियन सर्वे सामने है, जिसमें से तीन BJP के खाते में, वहीं पांच कांग्रेस के खाते में। यहाँ पर BJP के मुकाबले कांग्रेस जो है दो सीट जो है ज़्यादा ले जाती हुई नजर आ रही है। वहीं जोधपुर की अगर बात करूँ तो जोधपुर के आसपास और जोधपुर के दस विधानसभा सीटों का ओपिनियन सर्वे सामने है, जिसमें से चार जो है वो BJP के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है और पांच जो है कांग्रेस के खाते में दिखाई दे रही है। वहीं एक जो है अन्य व्यक्ति के यानी अन्य पार्टी RLP या अन्य जो आम आदमी पार्टी या निर्दलीय किसी के एक के खाते में जाती हुई नजर आ रही है। तो वहीं दौसा की अगर बात की जाए तो दौसा में पांच विधानसभा सीटों का सर्वे सामने है, जिसमें से तीन BJP के खाते में, दो कांग्रेस के खाते में। यहाँ पर BJP एक सीट का लीड जो है दौसा में जो ओपिनियन सर्वे अलग अलग स्रोतों से ऐसा लग रहा है। वहीं चित्तौड़गढ़ की अगर बात करूँ तो चित्तौड़गढ़ में पांच जो है विधानसभा सीटों का ओपिनियन सर्वे सामने है, जिसमें से एक BJP के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है, वहीं तीन जो है कांग्रेस के खाते में दिखाई गई है। तो वहीं अगर मैं बात करूँ तो अन्य की, तो अन्य के खाते में भी यहाँ पर एक सीट यानी यहाँ पर एक BJP और एक अन्य और बाकी तीन सीटें जो है वो कांग्रेस के खाते में दिखाई गई है। जालौर जिले की पांच विधानसभा सीटों का ओपिनियन सर्वे अलग अलग स्रोतों से सामने है, जिसमें से तीन BJP और दो कांग्रेस के खाते में ए, ए, सर्वे में दिखाया गया है। वहीं गंगानगर जिले की बात करूँ तो गंगानगर जिले की छः विधानसभा सीटों में से तीन BJP के खाते में, दो कांग्रेस के खाते में और एक अन्य के खाते में जाती हुई नज़र बताई गई है इस ओपिनियन के अलग अलग स्रोतों से। वहीं डूंगरपुर की अगर बात करें तो डूंगरपुर में चार विधानसभा सीटें हैं। चार विधानसभा सीटों में से जो सर्वे सामने है उसमें से एक BJP के खाते में, तीन कांग्रेस के खाते में जाती हुई दिखाई गई है। अजमेर की बात करें तो अजमेर में आठ विधानसभा या आसपास की आठ विधानसभा सीटों का ओपिनियन सर्वे बताया गया है। उस ओपिनियन सर्वे में तीन BJP के खाते में तो वहीं पाँच जो है वो कांग्रेस के खाते में जाती हुई दिखाई गई है। यानी करीबन तीन सीटों का जो लीड है वो कहीं ना कहीं कांग्रेस के पक्ष पे रहने वाला है। यहाँ पर बीकानेर ज़िले की बात करूँ तो बीकानेर ज़िले के आसपास के सात विधानसभा सीटों का ओपिनियन सर्वे जो है एक अलग अलग स्रोतों से सामने है, जिसमें से चार BJP के खाते में तो वहीं दो जो है कांग्रेस के खाते में और एक अन्य के खाते में जाती हुई बीकानेर विधानसभाओं में जो आसपास के विधानसभाएं हैं सात उनमें बताया गया है। वहीं नागौर ज़िले की अगर बात करूँ तो नागौर ज़िले में जो है दस विधानसभा सीटों का आसपास की दस विधानसभा सीटों का ओपिनियन सर्वे सामने है। उसमें से तीन BJP के खाते में, चार कांग्रेस के खाते में, वहीं तीन RLP और अन्य पार्टियों के खाते में जाती हुई दिखाई दी दी गई है। तो वहीं बांसवाड़ा की अगर बात करूँ तो बांसवाड़ा में पाँच विधानसभा सीटों का ओपिनियन सर्वे सामने है, जिसमें से दो BJP, तीन कांग्रेस की जो सीटें हैं वो दिखाई गई है और अन्य को यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई आ, मतलब लीड लेते हुए नहीं दिखाया गया है। सिरोही की अगर बात करूँ तो सिरोही में तीन विधानसभा सीटों का ओपिनियन सर्वे सामने है, जिसमें से दो BJP एक कांग्रेस के खाते में जाती हुई दिखाई बताई गई है। तो वहीं अगर उदयपुर की बात करूँ तो उदयपुर के आसपास और उदयपुर ज़िले के आठ विधानसभा सीटों की जो है गणित सामने आया है, उसमें अलग अलग स्रोतों के ओपिनियन सर्वे की माने तो तीन BJP के खाते में तो वहीं पाँच जो है कांग्रेस के खाते में जाती हुई बताई गई है। तो ये ओपिनियन सर्वे में जो है दो सीट जो है वो कांग्रेस यहाँ से लीड करती हुई दिखाई गई है। वहीं अलवर की बात करें तो अलवर में ग्यारह विधानसभा सीटों का ओपिनियन सर्वे जो है वो सामने आया, जिसमें से छः BJP के खाते में तो वहीं पाँच कांग्रेस के खाते में। तो अलवर में कहीं ना कहीं BJP और कांग्रेस में कांटे की टक्कर देखी जाने वाली है और एक एक सीट की लीड जो है यहाँ से अलवर BJP के खाते में दिखाई गई है। वहीं अगले ज़िले अगर भीलवाड़ा की बात करें तो भीलवाड़ा की सात विधानसभा सीटों का ओपिनियन सर्वे सामने आया, जिसमें से चार BJP के खाते में दिखाई गई है तो वहीं तीन जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में दिखाई गई है। तो वहीं बाड़मेर की अगर बात करें तो बाड़मेर की सात विधानसभा सीटों का ओपिनियन सर्वे सामने आया है और वहीं उसमें से दो BJP के खाते में, चार कांग्रेस के खाते में, तो वहीं एक अन्य के खाते में दिखाई गई है। यानी यहाँ पर जो है कांग्रेस दो सीटों का लीड लेगी और इसके साथ ही अन्य पार्टी भी एक सीट जो है यहाँ पर निर्दलीय या अन्य पार्टी भी एक सीट ले जा सकती है, ऐसा एक अनुमान लगाया गया। अब जयपुर की आसपास की जयपुर ज़िलों की उन्नीस सीटों की अगर मैं बात करूँ तो उन्नीस सीटों में जो है सात BJP के खाते में यहाँ पर ओपिनियन अलग अलग स्रोतों में दिखाई गई है, तो वहीं इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में ग्यारह सीटें दिखाई गई है। यानी यहाँ पर इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है अपना दबदबा कायम रख सकती है, चार सीटें लीड कर सकती है और इसी के साथ एक अन्य पार्टी भी यहाँ से एक सीट ले जा सकती है, यानी अन्य या आम आदमी पार्टी RLP या कोई भी जो है यहाँ से एक सीट ले जा सकता है। ये तमाम वो ओपिनियन सर्वे थे जो हमारे सामने आए थे और करीबन जो सर्वे सामने आया उसमें कहीं ना कहीं BJP और काँग्रेस दोनों ही जो है राजस्थान में जो है लीड लेते हुए नज़र आ रहे हैं। तो ये यानी एक कांटे की टक्कर, एक कांटे का मुकाबला जो है आने वाले चुनाव में ये देखा जाने वाला है। तो आपके हिसाब से आप किस विधानसभा से, किस ज़िले से या कहाँ से हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय दीजिएगा और ज़रूर बताइएगा भी आपके क्षेत्र में आपके हिसाब से कौन सी पार्टी हावी रहने वाली है। क्या आपको लगता है भी कोई नेता लीड कर सकता है, तो कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।